Hello friends, मैं doctor Kaajal Mangukiya, practising gynaecologist since more than 15 years at Orchid Hospital and IVF centre Surat. नमस्कार। आज हम बात करने वाले हैं हमारी जो diabetes सीरीज़ चल रही है उसमें diabetes With PCOD। जैसे आप सभी को पता है कि PCOD जो है, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज़ जो है, PCOS, so basically PCOS वाले जो पेशेंट रहते हैं या तो PCOD के पेशेंट को over a period of time जैसे जैसे उनकी एज बढ़ती है वैसे वैसे यह जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम है उसका रिस्क बढ़ जाता है। सो ऑन एन एवरेज जो रिसेंट स्टडीज़ वगैरह है उसमें दिया गया है, पाया गया है कि at the age of 40 years अगर जो भी पेशेंट्स है ऑलमोस्ट 50% ऑफ the patient जिनको PCOD है उनको diabetes आने का रिस्क डबल हो जाता है। सो बेसिकली PCOS के जो पेशेंट्स हैं उनमें इंसुलिन रेजिस्टेंस, जैसे मेरे अगले वीडियो में मैंने बताया था कि type 1 diabetes and type 2 diabetes, तो जिन पेशेंट को पॉलीसिस्टिक ओवरीज हैं ऐसे पेशेंट में type 2 diabetes आने का रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। So what is type 2 diabetes? That is basically insulin resistance diabetes, कि आपका जो बॉडी है वह इंसुलिन सिक्रेट कर रहा है लेकिन यह जो इंसुलिन है वह आपके ब्लड शुगर को मेंटेन नहीं कर पाता है, ताकि आपका जो ब्लड शुगर है वह बढ़ जाता है और ब्लड शुगर बढ़ता है तो इसे diabetes कहा जाता है। सो क्या क्या सिम्टम्स होते हैं? सो यदि कोई भी पेशेंट है जिनको यंग एज में PCO diagnose हो चुका है और सडनली उनको लगता है कि उनका सडनली वेट गेन हो रहा है, ज़्यादा प्यास लग रही है, बहुत ज़्यादा उनको भूख लग रही है, रात को भी उनको यूरिन पास करने के लिए बार बार उठना पड़ता है, जो फीमेल है उनको अगर पीरियड्स इरेगुलर हो जाते हैं या तो बहुत ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग हो रही है, तो यह सारे सिम्टम्स हो सकते हैं कि आपको diabetes डेवलप हो रहा है। सो इसके लिए आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि आपके जो भी gynecologist हैं उनके पास जाकर या तो आपके जो भी एंडोक्रिनोलॉजिस्ट हैं जो आपका Treatment कर रहे हैं PCOS का, तो उनके पास जाकर आप अपना blood sugar, fasting insulin, 3 months का जो शुगर होता है that is serum HbA1c, यह रिपोर्ट करवा के कंफर्मेशन ले सकते हैं कि वेदर आप डायबिटिक फेज़ में हैं या प्री डायबिटिक फेज़ में हैं। अगर diabetes डेवलप हुआ है तो आपको उसका जो भी Treatment है वह करना बहुत ही आवश्यक है। आपका शुगर लेवल जितना मेंटेन रहेगा उतना आपको इसके रिलेटेड जो भी साइड इफ़ेक्ट्स या तो जो भी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, जो मेरे अगले वीडियो में मैंने बताया है कि short term and long term side effects of diabetes या तो कॉम्प्लिकेशंस ऑफ diabetes. सो आपका sugar level maintain normal range में मेंटेन रहना बहुत ही आवश्यक होता है। दूसरा कि अगर कोई पेशेंट है जिनको PCO है और उनको लगता है कि फ्यूचर में उनको diabetes नहीं हो, उसके लिए उनको क्या करना चाहिए, यानी कि how to prevent diabetes in patients with PCOS। तो आपके लिए इम्पॉर्टेंट मैसेज है कि आपके लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन अगर आप करते हो, आपका जो फूड इंटेक है उसमें high protein diet, low carbohydrate diet, जो मैंने एक वीडियो में अलग से सारा डिटेल भी समझाया है, तो वह भी आप देख सकते हो। दूसरा कि रेगुलर एक्सरसाइज या तो at least 30 minutes walking 5 days in a week, water intake आपका अच्छा रहेगा, आपकी नींद अच्छे से कंप्लीट होगी और आपको ध्यान रखना है कि सडन वेट गेन नहीं होना चाहिए। So weight management is also important. So अगर यह सब ध्यान रखा है तो आपको PCO के साथ diabetes का रिस्क काफ़ी कम हो सकता है। और इन केस आपने diabetes डेवलप हो चुका है तो उसके लिए आपको रेगुलर चेकअप करवाना और जो अभी मैंने प्रिवेंटिव एस्पेक्ट बताया वह सारे फॉलो करना आवश्यक है। So thank you friends for watching this video. अगर आपको इस टॉपिक के रिलेटेड कोई भी क्वेरीज है तो ज़रूर से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। Thank you friends.